इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं डॉक्टर प्रवीण भाई जी शाह, रेखा बहन प्रवीण भाई जी शाह, डॉक्टर विश्वास भाई सलोनी बेन, मानन यूवी समर्थ, डॉक्टर हीरल बेन, डॉक्टर धर्मेश भाई, कुमारी हेत नवसारी, श्री अरुण चंद कल्याण चंद खवड़े, चित्राबाई अरुण चंद खवड़े, पुत्र कीर्ति कुमार ए खवड़े, दीपाली के खवड़े, आस्था कीर्ति कुमार खवड़े, आर्जव के खवड़े, यश ए खवड़े, सौ ऐश्वर्या यश खवड़े, श्री इंद्रसेन जैन, समस्त जैन परिवार Delhi double one double zero nine two. Shri Paresh Vora, Tarulata Vora, Pinky Tejawat, बहन भावना कोठारी पटना, श्री पंकज प्रीति वोरा, प्रतीक वोरा विरार मुंबई, श्री गिरीश वोरा, धारिणी वोरा विरार, डॉक्टर श्री सुभाष दुरकर जैन, मित्रनगर, मंगा मंगलवेड़ा, सोलापुर महाराष्ट्र।
मङ्गलं पंचपरमेष्टि मङ्गलं तीर्थङ्करं मङ्गलं विश्वजिन्धर्मं मङ्गलं वीरशासनं मङ्गलं वीरशासनं। वन्दित्व सव्यसिद्धे ध्रुवमचलमनोभवं गदिं पत्ते वोक्षामि समय पाहुड़ मिणमो सुद केवली भणितम। समयसार परम मंगल ग्रंथ है। आचार्य कुंदकुंद भगवान द्वारा यह लिखा गया है। भगवान महावीर स्वामी की वाणी को आप श्री ने प्रस्तुत किया है। इसमें 415 प्राकृत भाषा की गाथाएं हैं। आध्यात्मिक इसकी शैली है। तीसरा अधिकार कर्ता कर्म चल रहा है और आज अपन देखेंगे ज्ञानी जीव ज्ञान भाव का करता है। कौन किसका कर्ता होता है? सभी अपने ही कर्ता होते हैं, कोई किसी का कर्ता नहीं होता है, सब अपने ही कर्ता होते हैं। ज्ञानी अपने ज्ञान भाव का करता है तो अज्ञानी अपने अज्ञान भाव का करता है। ठीक है ना? ऐसे नहीं हो सकता है कि मेरे भावों करता कोई और हो और मेरे भावों का फल का भोक्ता भी कोई और हो, ऐसा नहीं हो सकता है। इससे अपने स्वयं की शक्ति की स्वतंत्रता का नाश होता है। ठीक है ना? यदि मेरा कर्ता कोई और हो और मैं किसी का कर्ता हूँ तो दोनों की स्वतंत्रता नहीं रह जाती है। ये बात हमें समझना चाहिए। गाथा नंबर जो है हम देखेंगे कि ज्ञानी जो है और अज्ञानी जो है दोनों में कर्तापन किस चीज़ का है।
गाथा नंबर जो है 126 नंबर की। पहले अपन इसका उच्चारण करेंगे और फिर इसके अर्थ को समझेंगे। जम कुणदि भाव मादा कत्ता सो होदी तस्य कम्मस्य नाणिस्स सा नाणमओ अन्नाणमओ अनाणिस्य। जम कुणदि भाव मादा कत्ता सो होदि तस्य कम्मस्य नाणिस्य सा नाणमओ अन्नाणमओ अनाणिस्य। जो भाव आत्म करे वह उस कर्म का करता बने। ज्ञानियों के ज्ञान में अज्ञानी के अज्ञान में। आदा आत्मा जम भावम जिस भाव को कुणति करता है, तस्य कम्मस्य उस भाव रूप कर्म का सो वह कत्ता करता होदी होता है। वहाँ नानिस्य ज्ञानी के तो सा वह वह भाव नाणमयो ज्ञानमय है और अनानिस्य अज्ञानी के अज्ञानमय है। ठीक है, ज्ञानी के ज्ञानमय और अज्ञानी के अज्ञानमय। तो ज्ञानी कौन है और अज्ञानी कौन है, पहले तो हमें इसकी चर्चा करना चाहिए। तो जिन्होंने वस्तु तत्व को अच्छी तरह से जाना है, वस्तु के स्वरूप का अच्छी तरह से निर्णय किया है, जिसका जैसा स्वरूप है उसको उस स्वरूप में ही माना है, ऐसी जिसकी मान्यता हो जाती है वो ज्ञानी होता है, वो ज्ञानी आत्मा होता है। उसे सम्यक ज्ञानी भी कहते हैं। सम्यक ज्ञानी। वैसे तो कुंदकुंद और अन्य आचार्यों की भाषा में ज्ञानी तो मुनिराज को ही बोला, लेकिन फिर भी सम्यक ज्ञानी जो अभी अविरत है, जिसके पास व्रत नहीं है, जिसके पास अभी संयम नहीं है, लेकिन ज्ञान से भेद ज्ञान कर रहा है। किससे कर रहा है? ज्ञान से। श्रद्धा से भेद ज्ञान करना, ज्ञान से भेद ज्ञान करना और चारित्र अर्थात अनुभव से भेद ज्ञान करना, तीनों में अंतर है।
ठीक है ना। ज्ञान से भेद विज्ञान, हमने ज्ञान से अलग कर लिया, भैया ये वस्तु सौ की है, ये वस्तु पर की है, तो ऐसा ज्ञान तो हो ही जाता है ना। तो ये ज्ञान अपन को हो गया, ऐसा ज्ञान में आ गया। ऐसा ज्ञान भी जिसका हो जाए तो वो ज्ञानी हो जाता है। क्रम ध्यान रखो, ज्ञानी बनो, फिर आत्मज्ञानी बनो और फिर केवल ज्ञानी बनो। पहले तो आपको ज्ञानी बनना पड़ेगा। अपने अंदर की जो मिथ्यात्व संबंधी अज्ञानता है उसको दूर करेंगे तो आप ज्ञानी हो जाएंगे, ठीक है ना। केवल ज्ञानावरण कर्म के उदय से तो बारहवें गुण स्थान तक सब अज्ञानी है, क्योंकि यह औदिक भाव है। औदिक भाव होने के कारण अज्ञान दशा छाई हुई है। ज्ञानावरणी कर्म का उदय औदिक भाव और उसके कारण अज्ञानता छाई हुई है। पूर्ण ज्ञान न होने के कारण ज्ञानी जो है वो अल्पस्थ है, अल्प में स्थ है, अल्प ज्ञानी है, क्षयोसमधारी है, तो भी उसे अज्ञानी कहा। लेकिन जो मिथ्या दृष्टि वाला अज्ञानी है वो अज्ञानी नहीं कहा। मिथ्या दृष्टि वाला तो जो वस्तु जैसी है उसको वैसा स्वीकार कर ही कहाँ रहा। कल अपन ने देखा था ना आगे पीछे की गाथाओं में, कहीं पुद्गल को अपरिणामी कहता है, कहीं जीव को अपरिणामी कहता है। कहता है कि पुद्गल अपरिणामी है। जब पुद्गल अपरिणामी है तो संसार किस बात का, और जीव भी अपरिणामी है तो कर्मबंध होना नहीं है, तो फिर संसार किस बात का, वो तो शुद्धि हो गया ना। तो ये दोनों की दोनों बातों को अज्ञानी मिथ्या रूप से जानता है, एकांत रूप से, संशय रूप से, विनय रूप से, विपरीत रूप से और अज्ञान रूप से। ऐसे पांच प्रकार के जो जीव में परिणाम पाए जाते हैं वो अज्ञानता के हैं, उसको धारण करने वाला अज्ञानी होता है। एकांत, विपरीत, संशय, विनय और मिथ्यात्व, अज्ञान, ये पांच जो भेद हैं, ये पांच प्रकार का जो परिणाम है जीव के अंदर, वो उसकी अज्ञानता प्रस्तुत करती है। तो कह रहे हैं ऐसे पांच प्रकार के परिणाम करने वाला वो अज्ञान भाव का करता हुआ, जो वस्तु स्वरूप है उसमें अविरुद्ध रूप से दो विरोधी तत्व एक साथ रहें और रह सकते हैं, लेकिन उसमें भी किसी एक पक्ष को ही सर्वथा से स्वीकार कर लेना ये एकांत पक्ष कहलाता है। जैसे वस्तु नित्य भी है और अनित्य भी है, एक रूप भी है अनेक रूप भी है, भेद रूप भी है अभेद रूप भी है, ऐसी वस्तु व्यवस्था है। अस्ति भी है और नास्ति भी है, लेकिन अस्ति ही है नास्ति नहीं है, नित्य ही है अनित्य नहीं है। ऐसा कोई मान ले, या कोई मान ले अनित्य ही होती है वस्तु, नित्य नहीं होती है, ऐसा मान ले, तो ये वस्तु व्यवस्था बिगड़ती है और ऐसा एक पक्ष स्वीकार करने वाला। इसी प्रकार और भी बहुत सारी बातें हैं। कोई व्यक्ति की मान्यता होती है, भाई जीवन में जो कुछ भी है, संसार हो या मोक्ष हो, सब पुरुषार्थ से मिलता है, मेहनत से मिलता है, चाहे लौकिक तरक्की हो और चाहे अलौकिक तरक्की हो, बिना मेहनत से कुछ मिलता नहीं है। तो ये मेरा सोच है और मैं ऐसा ही मानता हूँ। नहीं, आप ऐसा भी मानो कोई बात नहीं, पर ऐसा ही मानता हूँ, इसमें हमें प्रश्न चिन्ह खड़ा है। ऐसा ही, ऐसा क्यों? कुछ ऐसे भी हैं जो पुरुषार्थहीन हैं, उन्हें सब प्राप्त है, सब प्राप्त है, तो फिर वहाँ क्या करोगे? तो ऐसा एक पक्ष स्वीकार कर लेना। कोई ऐसे लोग हैं जो भाग्य को ही सब कुछ मानते हैं, दैव को ही सब कुछ मानते हैं, जो कुछ है वो कर्म है, मैं कुछ नहीं हूँ, मेरा पुरुषार्थ कुछ नहीं है। भाई जैसा कर्म का जैसा उदय आना होगा वैसा ही कार्य होता रहेगा। मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ? जो कुछ करना है कर्म को करना है। शेर के सामने कोई व्यक्ति खड़ा हुआ और उससे पूछा, भाई साहब बताओ क्या सोच रहे हो? तो बोले, हमें क्या सोचना, अब जो भी सोचना हो वही सोचे, या तो मरण दे या जीवन दान दे, अब तो उसी को सोचना है। ऐसे ही कोई सोच ले, भाई जो करना कर्म करना है, हंसाए तो हंसा दे, रुलाए तो रुला दे, खिलाए तो खिला दे, ऐसा हर चीज़ मेरे कर्म के उदय से है, ऐसा जो जिसकी मान्यता है तो वो भी एकांत पक्षी है। कर्म के उदय से भी ऐसा है, सही है, लेकिन कर्म के उदय से ऐसा ही है ये सही नहीं है।
जो कुछ है सब भगवान है, ठीक है, भगवान भी है, लेकिन भगवान ही मेरे कर्ता धरता है, हरता है, ऐसा मान लेना एक पक्ष से, ये भी एकांत पक्ष। अहो, ऐसे भाव अज्ञानी के अज्ञानमय भाव है, इसलिए वो अज्ञानमय भाव का कर्ता हो जाएगा। ठीक है, कोई स्वभाव को ही मान ले कि जो, जो कुछ होगा स्वभाव से होगा, हमारे से क्या होता है। कोई नियति से मान ले, होनहारता से, भवितव्यता से, निमित्त से, ये जितनी भी चीज़ें हैं एक एक पक्ष को कितने लोग धारण करते हैं। और जब बहस होगी तो आदमी अपने पक्ष की सिद्धि भी करता है। यहाँ प्रतियोगिता रख दो, भाग्य बड़ा कि पुरुषार्थ बड़ा, तो सब लोग अपने अपने नाम लिखवाएंगे ना। कोई भाग के ऊपर इतने बातें बोलेगा, इतने तर्क देगा, क्या होता है पुरुषार्थ? भाग होगा तो जेल में बैठेंगे तब भी भोजन आ जाएगा, जंगल में बैठेंगे वहाँ भी मंगल हो जाएगा, देवी देवता भी आकर के चौका लगा देंगे, हार दे देंगे, पता नहीं क्या क्या तर्क देंगे। भाग होगा तो हम जल को भी हाथ लगाएंगे वो पेट्रोल हो जाएगा, मिट्टी को भी हाथ लगाएंगे तो सोना हो जाएगा। दो जितने दे सकते, एक बड़ी पुस्तक निकल सकती है कि सबसे बड़ा भाग, ठीक है ना। और ऐसे ही जब पुरुषार्थवादी होगा तो वो पुरुषार्थ से बोले बैठ जाओ रोटी बन जाएगी, घर में बैठ जाओ मकान बन जाएगा, कुछ मत करो पैसे आ जाएंगे, मत हाथ चलाओ मत मुंह चलाओ, ठीक है ना, काम पूरे हो जाएंगे, पेट भर जाएगा, करो ऐसे बिना पुरुषार्थ के, तुम्हारा जन्म ऐसे हो गया, तुम्हारा मोक्ष ऐसे हो जाएगा, <laughs> लगे रहो। तो उसके लिए तर्क महावीर स्वामी स्यादवाद शैली से अनेकांतवाद से समाधान करते हैं। भाई कर्म भी, ये भाग्य भी बड़ा है, पुरुषार्थ भी बड़ा है, अपनी अपनी भूमिका में दोनों ही बड़े हैं, दोनों का ही ध्यान रखो। कुछ कार्य सिद्धि भाग्य से होती, कुछ कार्य सिद्धि पुरुषार्थ से होती है, कुछ कार्य सिद्धि नियति से होती है, होनहारता से होती है, समर्थ उपादान से योग योग्यता से होती है, और बहुत कुछ सिद्धि अपने ही वस्तु के निस्वभाव से होती है कि उस निस्वभाव वस्तु में ऐसा ही परिपाक, ऐसा ही होने की शक्ति है, सामर्थ्यता है, तो वह कार्य की सिद्धि हुई। ये सब समवाय हमें ध्यान में रखना चाहिए।
एकांत पक्ष के भाव रखने वाला जो जीव है वह एकांकी हो जाता है, एकांती हो जाता है, एक मत को मानने वाला हो जाता है। और ऐसा मत मानने वाला जीव अनंत भवों से भी जिनेन्द्र भगवान की पूजा कर रहा हो, अभिषेक कर रहा हो, आहार दे रहा हो, दान पुण्य कर रहा हो, परोपकार कर रहा हो, अहिंसा आदि महाव्रतों का निरतिचार रूप से पालन कर रहा हो, तो भी अनंत काल में भी उसको निर्वाण की प्राप्ति नहीं है, क्योंकि उसकी धारणा शुद्ध नहीं है, उसकी मान्यता सही नहीं है। जब मान्यता सही नहीं है तो फिर कार्य की सिद्धि भी सही नहीं होती है। किसी व्यक्ति के प्रति मेरी मान्यता खराब हो जाए, पहले हम सोचते थे हमारा आदमी बहुत खास है, बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है। किसी ने बताया बेटा ध्यान रखना वो सही नहीं है, बस उस बात की, उस व्यक्ति की बात पर श्रद्धा करके तो सबसे पहले तो हमारी श्रद्धा बिगड़ी, फिर उसके प्रति जितना भी नॉलेज था, जानकारी थी, वो ज्ञान बिगड़ा, और फिर उसके प्रति जितना भी आदर सम्मान था वो भी बिगड़ गया। तो श्रद्धा गई, ज्ञान गया, चारित्र गया। क्या गया? तीनों चीज चली गई। दो बच्चों ने आपस में मिलकर शादी कर ली पसंद से, एक दूसरे को बहुत ध्यान रखते और एक दूसरे के बिना रहते नहीं, और एक आध बार किसी मोबाइल आदि में मैसेज आ गया तो उससे उसको शक हो गया, परेशान हो गया, सुबह शाम यही परेशान में रहता, बोलता जालता कुछ नहीं। और वो सोचे क्या बात है, क्या हो गया, बताओ ना क्या हो गया। बोले कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, खाना नहीं खाना हमें, कुछ खा तो नहीं, हमें कुछ नहीं खाना, क्या बात है, कुछ नहीं बोलना। निकाल दिए एक हफ्ते, दो हफ्ते, दोस्त मित्र आदि बैठे, क्या बात है भाई, कुछ नहीं, ऐसे सब परिवार बैठ गया, मित्र बैठ, सब बैठ गए, महीनों बीत गए, ठीक है ना। क्या हुआ? उसके प्रति श्रद्धा बिगड़ी तो उसके प्रति जितना भी ज्ञान था वो ज्ञान भी मिथ्या हो गया, और जितना अच्छा व्यवहार था उसके प्रति तो व्यवहार भी कैसा हो गया, मिथ्या हो गया। अभी सम्यक चल रहा था और अब कैसा व्यवहार भी हो गया उसका, एक दिन वो बैठी गई भूख हड़ताल में कि आखिर बात क्या बताओ, जब तक नहीं बताओगे तब तक मैं कुछ खाऊंगी पीऊंगी नहीं। बोले ऐसी सी बात थी, रात को तो सो रही थी, मैसेज आया हाय का, ये किसका था, इससे मैं परेशान हूँ। किसका था बताओ? बोले स्क्रीनशॉट है मेरे पास, लो, ये सही घटना बता रहा हूँ मैं तुम्हें। तो वो अरे ये, ये तो हमारे बहुत दूर के कजन के भाई हैं, बात करा दी, सब कुछ करा दिया। अच्छा, ओहो, मैं तो गलत सोच लिया, मैं तो ये सोच लिया, मैंने तो वो सोच लिया। अब क्या हुआ, श्रद्धा बिगड़ी थी तो ज्ञान चारित्र बिगड़ गया था, अब श्रद्धा सुधर गई। अरे क्षमा करो, गलती हो गई, ये हो गया, वो हो गया, मैं तो पता नहीं क्या क्या सोच के बैठा, भूख खाना पीना सब छोड़ दिया, बोलना चलना सब बंद कर दिया, माफ़ करो, क्षमा करो, चलो अब सब बढ़िया हो गया। तो श्रद्धा ठीक हुई तो उसके प्रति ज्ञान भी नहीं, तुम बढ़िया हो, तुम ठीक हो, तुम सही हो, मैं ही गलत था, और चलो अब कहीं घूमने चलें, खा लें पी लें, घूम लें, सब चालू हो गया ना, व्यवहार सब सही ठीक हो गया ना, चारित्र ठीक हो गया। सोचो लौकिक जीवन में, लौकिक में भी श्रद्धा खराब होती है तो ऊपर तक चारित्र खराब हो जाता है। और यदि धार्मिक जीवन में श्रद्धा सही बैठ जाए तो चारित्र भी ठीक हो जाता है और उसमें तप का कलश लग जाता है और सिद्धालय का ध्वजा लहरा जाता है। समझ में आया ना? तो पूरा ऊपर तक जाता है। इसलिए हमारे यहाँ सम्यक दर्शन को बड़ा महत्व दिया है, फाउंडेशन दी है। सम्यक दर्शन के पहले पहले जो भी भद्र प्रणामी का ज्ञान है वो सामान्य ज्ञान है, वो सम्यक ज्ञान नहीं है, ये ध्यान रखना। एक मिथ्या दृष्टि भी मुनिराज की वाणी को सुन रहा है और तत्व का विचार कर रहा है, अहो महाराज जी सही कह रहे हैं, इस प्रकार का विचार कर रहा है, पर अभी श्रद्धा बैठी नहीं है, तो उसके पहले पहले तक का जो भद्र परिणामी का जो विचार है वो भी ज्ञान सामान्य ज्ञान है। और जैसे ही अहो यही है, ऐसा ही है, इसी रूप ही है, जगत का स्वरूप, परमात्मा का स्वरूप, आत्मा का स्वरूप, शास्त्र का स्वरूप इस प्रकार ही है, इस प्रकार का जब उसे श्रद्धान हुआ तो वही सामान्य ज्ञान सम्यक ज्ञान बन गया। क्या बन गया? वही सामान्य ज्ञान क्या हो गया? सम्यक ज्ञान बन गया। अब वो सम्यक ज्ञान थोड़ा सा प्रकाश देगा, श्रद्धा को और प्रकाश देगा, तो वो चारित्र प्रकट करेगा, संयम प्रकट करेगा, तो वो ज्ञानी बन जाएगा। अब आप सोचिए, जो जिस भाव को करता है वो उस कर्म रूप भाव का कर्ता होता है। बात समझ में आ रही?
तो कह रहे कौन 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 भाव करता है? तो बोले दो ही है संसार में जीव, संसार में जीव, या तो ज्ञानी या अज्ञानी। तो नानिस्य स नाणमयो और अनानिस्य अन्नाणमयो। जो ज्ञानी है वो ज्ञानमय भावों का कर्ता हो जाता है, और जो अज्ञानी है वो अज्ञानमय भावों का कर्ता हो जाता है। यही ज्ञानी और अज्ञानी में अंतर होता है। समझ में आया ना? ज्ञानी संसार में कीचड़ में कमल की भांति रहता है। वह परिवार, परिग्रह, परिचय सबके बीच में रहते हुए भी अपने अंदर ज्ञान धारा से, श्रद्धा धारा से अपने को पर से अलग रखता है। व्रत की धारा चलती है, ज्ञान की धारा चलती है, श्रद्धा की धारा चलती है, ठीक है ना। कर्म धारा भी चल रही है और ज्ञान धारा भी चल रही है। ज्ञानी के कर्म धारा भी चल रही है, यहाँ कर्म का फ्लो भी चल रहा है, लेकिन उसके साथ साथ एक ज्ञान की धारा, निर्मल धारा भी चल रही है। एक तरफ नाला चल रहा है तो एक तरफ नहर भी चल रही है, नाला भी चल रहा है। एक कर्म तो गंदे नाले हैं ना, तो नाले का बहाव भी चल रहा है, और एक तरफ शुद्ध पानी का नहर भी चल रहा है, और बीच में भाई साहब चल रहे हैं, ठीक है ना। तो बोलो किसका आनंद लेना है तुम्हें, नाले का कि नहर का? हम्म, ठीक है, नाला बहरा बहने दो, उसकी बदबू भी आएगी, वो दिखेगा भी, साथ साथ चलेगा भी, लेकिन इस, इसके कारण जो शीतल नहर चल रही है उसको थोड़ी भुलाया जा सकता है, उसको थोड़ी हटाया जा सकता है। आनंद तो हम किसका लेंगे, अपनी दृष्टिपात तो कैसे करेंगे? नाले को देखते हुए भी नाले को नहीं देखना, नहर का याद आना, ये ज्ञान धारा है। कीचड़ में रहकर भी कीचड़ का ध्यान नहीं आना, कमलवत रहना। तो कीचड़ में कीड़े, कीचड़ में कमल की भांति रहते हैं वो ज्ञानी, और कीचड़ में जो कीड़े की भांति रहते हैं वो कौन है? वो अज्ञानी। किसकी भांति रहते हैं? है कीड़े। कीचड़ में कमल खिलखिलाता है भाई साहब, बॉबी, कीचड़ में कमल खिलखिलाता है और कीड़ा कीचड़ में बिलबिलाता है।
बोलो, अब खिलखिलाना है कि बिलबिलाना है? खिलखिलाना मतलब सदा प्रसन्न रहना, शांतचित रहना, क्षमा भाव रखना, दया परिणाम आदि होना, भेद ज्ञान की कला होना, ये ज्ञानी की दशा होती है। भोगों को भोगते हुए भी ये भोग मेरे नहीं हैं, ये भोग सुख नहीं दे सकते हैं, ये क्षणभंगुर हैं, शाश्वत नहीं हैं, ये कर्मजन्य हैं, ये पर के निमित्त से उत्पन्न होने वाले परिणाम और भाव हैं, ये मेरे ही भाव नहीं हैं, मेरे शुद्ध भाव नहीं हैं। इस प्रकार की ज्ञान की धारा चलती रहती है ज्ञानी के। अहो, सम्यक दृष्टि की भी चलती है। छह महीने तक लक्ष्मण को लेकर के घूमते रहे तब भी ज्ञान की धारा चलती है। मरे मुर्दे को लेकर के, नहीं ये मेरा भाई है, सो रहा है, अभी उठ जाएगा, अभी खाएगा, अभी तो हमें मेरे को परेशान कर रहा है, कभी-कभी ऐसे बहाने लगाता है, अभी उठ जाएगा। इस प्रकार के ज्ञानी के विचार देखो, अनेक कर्म के उदय से ऐसे ऐसे विचार आते हुए भी वो ये जानता है ये मेरा नहीं है, मैं इसका नहीं हूँ, इसका परिणमन इसके साथ है और मेरा परिणमन मेरे साथ है। ये वस्तु की बिल्कुल अमट अमिट व्यवस्था है, शाश्वत व्यवस्था है, इसे कोई रोक नहीं सकता है। और ये आप सब लोगों का सौभाग्य है कि जैन कुल में जन्म लेकर के ऐसी वस्तु व्यवस्था आपको सीखने को मिल रही है, और कहीं भी ऐसी वस्तु व्यवस्था नहीं है, सब एक दूसरे पर डिपेंड है। जब महावीर स्वामी ने कहा कि भाई सब स्वतंत्र हैं, तो स-, कुछ लोग घबरा के भागे, तो लोगों ने बाहर दुकान लगा रखी थी, चिंता मत करो, हमारे पास आओ, हम तुम्हारे हैं, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे, हम तुम्हारे करता है, सुख दुख की चिंता मत करो, तुम्हें कुछ नहीं करना है, जो कुछ होगा हम देख लेंगे, हम कर लेंगे, तुम्हारे नाम का जाप भी कर लेंगे, तुम्हारे नाम का तप भी कर लेंगे, तुम्हारे नाम की तपस्या भी कर लेंगे, सब हम कर लेंगे, चिंता मत करो, तुम तो अपने मज़े में रहो। तो बोले ये बढ़िया है, ये बहुत अच्छा है, हम तो तुम्हारी शरण में आ रहे हैं। चत्तारी शरणम को छोड़ करके लोग जो हैं अन्य मिथ्या रागी देसी देवताओं की शरण में पहुंच गए। हम दुष्टों का संहार करेंगे, चिंता मत करो, तुम्हारे पर हम ध्यान रखेंगे, चिंता मत करो, तुम्हारे लिए साथ देंगे, हर पल साथ देंगे। ये सब बातें जब मिली तो वो सब भाग गए, अज्ञानी अज्ञान भाव के कर्ता हो गए। नाणिस्य सा नाणमयो, ध्यान रखो, ये तुम सच में ज्ञानी हो तो हर पल पांचों इंद्रिय और मन के विषयों को भोगते समय भी अपनी ज्ञान धारा को मत भूल जाना।
भरत चक्रवर्ती भोजन हाथ में लिए एक चबा रहे थे, एक हाथ में लिए थे। सुभद्रा बोली कि नाथ क्या बात है, क्या हो गया, आप भोजन को ले क्यों नहीं रहे हैं और क्या सोच रहे हैं? बोले बस मैं यही सोच रहा हूँ कि ये, ये अनाज हे शरीर मैं तुझे दे रहा हूँ, आत्मा को नहीं दे रहा हूँ। इस बात को ध्यान में रखना है। तो भरत चक्रवर्ती भोजन करते समय भी भेद ज्ञान की कला में रहे। ऐसा हमें समझना है और ज्ञानी बनना है। और भी विषय होगा तो कल चर्चा करेंगे, समय हो चुका है। जा वाणी के ज्ञान से सूझे लोकालो, सो वाणी मस्तक धरूं सदा देत हों धोख। हे jinvani भारती तोहे जपो दिन रेन, जो तेरी शरणा धरे सो पावे सुख चैन। सबको बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे डॉक्टर प्रवीण भाई जी शाह, रेखा बहन प्रवीण भाई जी शाह, डॉक्टर विश्वास भाई सलोनी बेन, मानन यूवी समर्थ, डॉक्टर हीरल बेन, डॉक्टर धर्मेश भाई, कुमारी हित नवसारी, श्री अरुण चंद कल्याण चंद खवड़े, चित्राबाई अरुण चंद खवड़े, पुत्र कीर्ति कुमार ए खवड़े, दीपाली के खवड़े, आस्था कीर्ति कुमार खवड़े, आर्जव के खवड़े, यश ए खवड़े, सौ ऐश्वर्या यश खवड़े, श्री इंद्रसेन जैन, समस्त जैन परिवार दिल्ली double one double zero nine two. Shri Paresh Vora, Tarulata Vora, Pinky Tejawat, बहन भावना कोठारी पटना, श्री पंकज प्रीति वोरा, प्रतीक वोरा विरार मुंबई, श्री गिरीश वोरा, धारिणी वोरा विरार, डॉक्टर श्री सुभाष दुर्कर जैन, मित्रनगर, मंगा, मंगलवेड़ा, सोलापुर, महाराष्ट्र।